हेलो एव्रिवान, हेलो व्यारे बच्चो, वेलकम बैक तो अनदर सेशन लेकिन विथ नया चाप्टर, राइट, वी आर स्टार्टिंग न्यू चाप्टर तोड़े बच्चो, कानेमेटिक्स हमारा ओवर हो चुका है, मैं आपको पहले स्पेशल क्लास में पढ़ा चुका था देखने वाले forces के बारे में क्या-क्या concept है, साथी साथ हम लोग आज free body diagram समझेंगे, normal forces की direction कैसी होती है, कैसे निकाला जाता है, tangent force क्या होता है, ये सारी चीज़ें आज हम देखने वाले बच्चो, आज हम खुद को इतना तयार कर लेंगे, कि laws of motion में कोई भी concept हमारा miss ना हो कैसे हैं आप सब लोग बच्चो, हाई रजट, हलो रजट, हाई, cute angel, क्या नाम है, बहुत बढ़िया, हाई एं रोक्स, शारुक खान भी देख रहे है हमारा session, क्या बात है, सबको जरूत होती ही, physics की life में है, बहुत इच्छी बात है, रिशिता, इशा, विश्नु, मानसा, शुभम, नेहा, ग्रेट, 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 गौरफ, आहा, वा, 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 सिमरं, सुभम, क्या बात है, तुम्हारी energy देखके है, मज़ा आ जाता है, फील आ जाता है, पूरी-पूरी, तो चलिए बच्चो, यह batch है, इसका नाम है, संकल्प, fast track, ठीक है, है ना, तो definitely यार, अपना चैनल तो हर कोई सब्सक्राइब करता है, और सबसे important बात, बहुत अच्छी बात, आपके support की वज़े से, इतने थोड़े से time पे हम 30,000 की family हो चुके है, हमारे चैनल पे 30,000 subscribers हो चुके हैं बच्चो, तो सबसे पहले तो यार, kudos to all of you, ठीक है, रुक है, र सबस्क्राइब कर दो, है न बेटा, फटा-फट सबस्क्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए, now we are a family of 30,000, just in few days, 15th of October से हमने session start किया था, आज क्या date है बच्चो, 24th है न, हाँ, तो मतलब अभी 10 दिन भी नहीं हो है, हमें अच्छे से आप देख लो, 9 दिन बड़ यह सब मैटर नहीं करता, मैटर करता आपका प्यार और सपोर्ट जो हमेशा हमें मिलता आया है, और आगे मिलता आना चाहिए बच्चो है न, और प्यार से मैं आपको कहता हूँ, नमूनो, खेर, यह है हमारे टेलिग्राम ग्रुप, t.me slash unacademy need toppers, बड़ा सा नाम, बड़े-बड़े काम इस चैनल के, तो फड़ा-फड है न, इसको सब्सक्राइब कर लो, सब्सक्राइब भी कर लो, टेलिग्राम ग्रुप भी जॉइन कर लो बेटा, और ऐसे दिल बनाते रहना बहुत अच्छा लगता है न, ऐसे दिल दिखके बड़ा अच्छा लगता है क्या तो नाम है दिखो, डॉक्टर शद्धा पांडे, रॉक्स्टार पांडे, गुड इवनिंग सार, आज यू लाइव, येस बेटा, आम लाइव, डॉक्टर शद्धा पांडे, आम लाइव, बहत अच्छा लगता है तुम लग जब डॉक्टर लिखते हो न, नाम के है हर टाइम कि नहीं मेरे को करना है मैं डॉक्टर बनने वाला हूं या मैं डॉक्टर बनने वाली हूं, यू स्टार्ट लिविंग डाट ड्रीम, और फिर आपको कोई रोक नहीं सकता उस चीज से है न, बढ़ हां, फिजिक्स अच्छे से करनी पड़ेगी उसके लिए, और इसी कड़ी में कह सकते हो, इसी सीरीज में, आज पहला सेशन आपके लिए लेकर आए हो, लॉस अफ मोशन का, तीन से चार सेशन में लॉस अफ मोशन खतम होगा, फिर फ्रिक्शन में लगेंगे एक या दो सेशन मैक्सिमम, और ऐसे ही हम लॉंग टम में सारे सेशन को करते जाएंगे, सारे chapters को करते जाएंगे, और अगर यहां पे कुछ dropper बच्चे हैं, अगर कुछ dropper बच्चे हैं, तो बेटा मैं आपको एक बहुत amazing चीज आज बताने वाला हूँ, ठीक है, सबसे पहले तो बच्चों उससे पहले, अगर आप YouTube से पढ़ाई कर रहे हैं, special class से प बन पा रहा, तो अपना time waste मत करना, unacademy subscription ले लेना, right, because time is more precious than money, आपको already पता है, यह से बताने की जुरत नहीं है बिटा, unacademy subscription में आप ज्यादा focus के साथ और ज्यादा sincere होके पढ़ाई कर सकते हैं, यहां पे live classes तो होती हैं, आप interact कर सकते हो, अपने educator के साथ, आपको live polls मि teacher आपके doubt खुद हटाते हैं, तो feel अलग लेवल की आजाती है, और इस platform पे पढ़ाई होती है, one of the amazing platform है बेटा, जहां पे बिना distraction के, बिना किसी मायूसी के, खुशी-खुशी, बड़ी आसानी से आप पढ़ाई कर सकते हो, best educators भी आपको मिलते हैं, यहां पे unacademy पे, ठीक ह करना क्या है, आपको simple सा काम है, मैं आपको बता दू, आज 6 बजे, अभी क्या time हो है, बच्चो बताओ, अभी क्या time हो है, अभी बचे हैं, सिर्फ 4 बच के 15 minute है ना, मतलब 4 बच के 10 minute कहलो आप, आज 6 बजे के बाद से prices hike होने वाले हैं, because today is the annual hike day, annual hike होता है एक बार है ना, because yes, companies have to survive, they have to increase the prices, because महिंगाई तो बढ़ रही है, आपको पता है वो बात, तो बटा, आज 6 बजे के पहले ले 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 लेते हैं, तो आपको पुरानी price पे मिल जाएगा, तो you have the last chance, golden opportunity, अगर प्लान किया था कि आने कैडवी subscription लेना है, आगे जाके, देखो मैं पहले बता ज होते हैं, अब हमें लेना पड़ेगा ज्यादा price पे, तो आप देख लो, अभी भी आपके असास मौका है बेटा, 27,000 वन इयर, 32,400 टू इयर में मिल जाएगा, एक और option है आपके पास, अगर आप 6 मन्त के subscription के लिए जाते हैं, बच्चो, 6 मन्त के subscription के लिए जाते हैं, तो 4000 पर मन्त पे करना है, यानि कि 24,000 रुपीज में आपको 6 मन्त का subscription भी मिल रहा है, यह सब discount के बाद तब है, जब आप GG life code लगाएंगे, वहाँ पे, GG sir को love आप already करते हैं, लाइव भी कर दीजिए, और feel ले लीजिए, 10% का यहाँ आपको discount मिल जाता है, right, iconic subscription भी है, यहाँ प live लगाईए, और maximum discount ले लिजिए, ठीक everyone, और यह है बच्चो, सारा का सारे schedule, इसके बारे में बाद में बात करूंगा, यह 8 PM वाली class आजकर special class में होती है, और एक बहुत बड़ा update आपको session के बीज में मैं दे दूँगा, सबसे पहले थोड़ी energy दिखा दो, वरना तुमें आई है कि मैं छुपा लेता हूं जो चीजे लिखी हुए उसको है ना, वैसे इसमें कुछ ज्यादा लिखा भी नहीं है ना बेटा, चलो energy दिखाओ फड़ा फट फिर start करते, हाई आयूश, hello Simran, big fan of GG sir and GG ma'am, GG ma'am PRINCI, क्या बात है, thank you, thank you everyone, thank you, okay, Rakesh, हां जी, हां जी, चल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, दिल आने चाहिए, है ना, दिल आने चाहिए, तभी तो मैं दिल खोल के पढ़ाऊंगा आपको, क्या कहते हो यार, चलो start करते है बेटा, laws of motion, time pass बाते तो मैं बिलकुल नहीं करूँगा यहाँ पे, क्योंकि हम जल्दी, हम फास, फास law of motion, second law of motion, third law of motion, लेकिन उससे पहले बच्चो आपको यह समझना पड़ेगा, कि force क्या होता है, और हम यह chapter आखिर पढ़ क्यों रहे है, तो दिखो आपने kinematics में क्या देखा, motion देखा, velocity देखी, acceleration देखा, सब चीजों के साथ deal किया आपने, बट कभी सोचा, कि वो acceleration आखिर क क्यों आया, वो velocity आखिर उस body की क्यों आगई, आखिर वो body accelerate हो रही है, तो उसको करा कौन रहा है, यह सब करा रहा है, force, है ना, जिसके बारे में आपने अभी तक बात करी ही नहीं थी बेटा, अब करोगे, तो यह force है, जिसको हम कहते है, cause of motion, एक football पड़ी हुई है, वहाँ पर लगाया गया है, definitely, तो cause of motion is force, और यहाँ पर भी भाई साब देखो, बहुत महनत करके, इस box को आगे पड़ा रहे है, तो definitely, he is applying some force, and the body is moving, right, यह सब बहुत basic सी बात है, force की definition, आपसे कई बार, NCRT में है ना, 11th grade में पूछ लेते हैं, तो आप लिख देते हो, push य क्या होता है, मैं अभी rest पे हूँ, तो मेरा state of motion क्या है, मैं रेस्ट पे हूँ, rest is my state, right, अभी ग्र मूफ करने लग गया, तो मैं मूफ कर रहा हूँ, तो यह तो body rest पे रहती है, यह तो body move करती है, तो force जो होता है वो state of motion को change कर देता है अगर कोई body ऐसे rest पर है, सोचो मैं ऐसे rest पर हूँ, आराम से बढ़िया, है ना मजे ले रहा हूँ बढ़िया मौसम है, बगल से कोई आया एकदम hulk type का इंसान और उसने मुझे ऐसे धक्का मार दिया तो मेरा क्या हो जाएगा, देखो मैं move करने लग जाओगा अभी मैं rest पर हूँ, फिर मैं ऐसे move कर जाओगा तो force ने मेरा state of motion change कर दिया यह definition आपको पता होनी चाहिए, ठीक है या फिर मैं तेखो बहुत जोश में भागा जारो, भागे जारो सामने अचानक से एक दिवार आ गई, मैं उससे टकराया और मैं रुख गया, महीं पर गिर गया, तो मेरा state of motion change क्यों हुआ, मैं तो move कर रहा था, मैं rest पर क्यों आ गया क्योंकि एक force लगा दिया गया वहाँ पे कई बार force जो होता है, वो state of motion को change कर पाता है, कई बार नहीं भी कर पाता, बट try ज़रूर करता है for example, कभी भी देखना, घर पे दिवार होगी, कोई ना कोई दिवार तो होगी है उसको push करने की कोशिश करो, आप force लगा रहे हो, लेकिन वो दिवार move नहीं होगी, unless you are like me, है ना, अगर आप मेरे जितने powerful है, तो शायद आप कर ले, बट है ना, समझ रहे हो ना, मेरी बात मतब, तुम नहीं कर पाओ गया नहीं कर पाओ गया, तो आप कोशिश तो कर रहे हो, move करने की दिवार को बट वो आगे नहीं जा रहा, तो आप force तो लगा रहे हो, तो force क्या करता है, या तो वो try करता है, change करने का, या तो सच में change कर लेता है, कई बार वो change कर लेगा, कई बार नहीं कर पाएगा, इसलिए हम कहते हैं, कि force is an agent which tries to change or actually changes the state of motion of a body, ठीक है, कोई परिशानी, कोई परिशानी, मानते हो ना, मैं move कर लोगा, है ना, बिलकुल, तुमारे hulks था रहे हैं, बिलकुल कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, अरे सर तो कुछ भी कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते हैं, अलग बात हैं, क्या बेटा, त क्यूं हैं, बच्चो, ग्राविटेशन फोर्स वीक इसलिए है, देखो, मानलो, मैंने ये दो अब्जेक्ट यहाँ पर पकड़ ली, ठीक है, ये एक अब्जेक्ट है, दूसरा अब्जेक्ट है, इसका भी कुछ मास है, तुम्हें पता है, ये दोनों एक दूसरे को अभी नहीं दे पा रहा, इतना acceleration नहीं दे पा रहा वो, हलाकि दोनों के बीच में फोर्स तो है, है ना, अब ये gravitational force बहुत कम magnitude का होता है, masses अगर बहुत बड़े-बड़े हैं, तब वो force comes in action, you can say, right, जैसे मेरे उपर तो gravitational force लग रहा है, किस ने लगाया, अर्थ ने, क्योंकि वो उसने मुझे attract कर लिया अपनी तरफ, and that is why I am standing here, right everyone, तो ठीक है, gravitational force आपको समझ में आ गया, interaction between masses होता है, infinite इसकी range होती है, technically infinite range होती है, sun और earth भी तो एक दूसरे को attract कर रहे हैं, gravitation force है, तो infinite range है उनकी, है ना, चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सरी ये क्या है, अचा तुम ये बूछ रहे हो, ये जिसने हाँ बोला था तुमें, ऐसे, हाँ, ये माइक है, ठीक है, ये माइक है, special class में मैं इसी से बढ़ाता हूँ, इसी बहे बोलता हूँ, जैसे radio jockeys होते हैं, good morning Mumbai, बस वही वाला माइक है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते है, electromagnetic force, electromagnetic force भी interaction between charges है, ये interaction between masses था, ये interaction between charges है, इसकी range भी technically infinite होती है, दूर-दूर भी है, अगर masses या फिर charges, तो ये force लग जाता है, infinite is a relative term, ठीक है, इसका मतलब ये है कि काफी दूर-दूर होंगे, तो भी ये force लग जाता है, ठीक है, अब इनका information लेते जाओ, क्योंकि ये कई बार, neat में, theory म पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको ये सब करा रहा हूँ मैं, और मैंने आपको बोला, कोई भी चीज़ हमें skip नहीं करनी है, भले ही वो topic आसान हो, कोई स्वाभी topic हो, जैसा भी topic हो, उसको equal respect देना जरूरी है, बच्चो, वरना आपको respect नहीं मिल पाएगी, marks के अंदर है ना, वो 6 marks चले जाएं के तो रुकसान हो जाता है, ठीक है, चलो बहुत बढ़ी आगे बढ़ते है, gravitational force आपको मैंने बता दिया है, electromagnetic force मैंने आपको बता दिया, इसके बारे में मैं आप theory वरी बात नहीं करने वाला हूँ, सब बोल चुका हूँ मैं, और दो टाइप के forces ज अब अगर वहाँ पे proton proton है, दो proton हैं अंदर nucleus के, तो वो तो एक दूसरे को ripple करेंगे ना, दोनों में positive charge है, वो ripple करेंगे, तो फिर आखिर nucleus stable क्यों होता है, बताब proton proton जो है, वो एक दूसरे को ripple करके एक दूसरे को दूर क्यों नहीं भगा देते हैं, और nucleus तूट क्यों नहीं है stable ही क्यों है क्योंकि वहां पे यहां पे electrostatic repulsion तो है दोनों के बीच में दोनों एक दूसरे को push कर रहे है दूर दूर लेकिन लेकिन क्योंकि protons बहुत पास है एक दूसरे के तो यह force भी आ जाता है nuclear force यह dominating force है और यह यहां पे बिटा आ जाता है यह यह बचा लेता है अलग-अलग होने से तो nucleus की stability के लिए कौन सा force responsible है nuclear force is responsible है 10 पावर माइनस 15 मीटर इसकी range होती है 10 पावर माइनस 15 मीटर इसकी range होती है अभी आप ही मैंसे किसी ने मुझे एक doubt भेजा था ठीक है एक question भेजा था कि सर एक question है वहाँ पे दिया हुआ है कि दो protons है ठीक है क्या है बेटा दो protons है और वो दोनों protons जो है वो 0.5 मीटर अवे हैं एक दूसरे के 0.5 मीटर अवे हैं एक दूसरे के ठीक है और उसमें पूछा गया आप से कि कौन-कौन से forces लगेंगे electrostatic nuclear both none of these क्या answer दोगे यहाँ पे अगर दो protons इतनी दूर है एक दूसरे से तो सिर्फ electrostatic ही लगेगा nuclear force नहीं लगेगा क्योंकि nuclear force की range infinite नहीं है बलकि उसकी range तो बहुत छोटी है यह short range force होता है 10 power minus 15 मीटर सोचके देखो कितना कम है 1 meter को divided by 10 power 15 कर दो इतना चोटा है यह समझे हो आप 1 meter upon 10 power 15 इतना चोटा distance है अगर उतना चोटा distance हुआ तभी nuclear force लगेगा इस case में कोई nuclear force नहीं लगने वाला है क्योंकि distance जादा है तो यह order है इस range को आप याद रखिए कई बार ऐसे questions भी बना दिये जाते हैं ठीक है बात समझ में आ गई पिटा है ना बात समझ में आ गई यह चलिए बहुत बढ़िया weak forces आपको बाद में बताएंगे हम ठीक है तो yes let's move ahead now newton's first law of motion यहां तक अगर बात समझ में आ गई है ना तो जल्दी से एक बार दिल बना देना तब तक सर थोड़ा सा है ना जल का सेवन कर लेते हैं because it is very important to keep my gala hydrated right everyone चलो फटा फट दिल बना दो फिर मैं आगे बढ़ता हूं laws of motion की फिर हम बात करते हैं बेटा ठीक है फटा फटा फट एवर्यवन कम आण क्या बात है क्या बात है क्या बात है बताओ कितने बच्चे ड्रॉप ले रहे हैं इस क्लास में कितने बच्चे ड्रॉप ले रहे हैं और कितने बच्चे बच्चे 2021 बैच में हैं मतलब आप अभी 12 में हैं ऐसे बच्चे बहुत होंगे मेरी क्लास में है ना बेटा आपके ल जो बच्चे drop ले रहे हैं इस साल, या फिर वो बच्चे जो अभी 12th grade में हैं, उनको भी 11th बहुत अच्छे से करना होगा, उनको भी 11th बहुत अच्छे से करना होगा, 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 बिल्कु अच्छे से नहीं किया हुआ है तुम्हें बहुत जादा डर लगता है इससे किसी ने आज तक धंसे इतना पढ़ाया नहीं आपको एनिमेशन दिखा दिखा के मैं पढ़ाऊंगा डोंट वरी इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें चलो ग्राविटेशन तो फिर भी आप कर लेते हो वो तुम्हें बाद में कराऊंगा पहले मैं उन चैप्टर को टार्गेट कर रहा हूं जो कि खतरनाख है आपके लिए आपके लिए खतरनाख है एक्चुली नहीं है बट आपके लिए ख लोज ओफ मोशन से आगे बढ़े रहा के लोज ओफ मोशन करेंगे वर्क पार अनर्यजी करेंगे देरे त्र आके बढ़ेंगे लेकिन रोटेशनल मोशन पहुचने में थोड़ा हमें टाइम लगेगा अभी तो मैंने ये चार चैप्टर फ्लान किये हैं SHM में आपको 4–5 से में कराऊंगा और रोटेशनल मोशन भी 5-6 सेशन में कराऊंगा यह शुरू हो रहा है मंडे से जो भी बच्चा जो भी बच्चा 2021 में एक्जाम देने वाला है कान खोल के सुन लो इनका वेट इस बहुत जादा है और यह आपको सताते हैं इसमें आपको परेशानी होती है मान ही जगे SHM से related concept से question आपसे पूछ लिए जाते हैं रोटेशनल मोशन तो जान है नीट इग्जाम की जान है इस बार question नहीं आया था अगर 11 में क्रिपा अटकी हुई है तो बेटा 6 बजे जो class होती है अब वहाँ पर देखो मैं यह मचाने वाला हूँ ठीक है सबसे पहले SHM कराऊंगा फिर waves कराऊंगा फिर FM कराऊंगा फिर rotational कराऊंगा और अच्छे से कराऊंगा बिल्कुल fast track में ही होगा यह बिल्कुल fast track मानलो की 2022 का बच्चा है जो इसने बहुत पहले पढ़ाई शुडू कर दी थी और मानलो वो अभी तक कर चुका है ग्राविटेशन तक अब उसको SHM waves नहीं आता है अच्छे से तो क्या करे बिचारा यहां आए और पढ़े ना क्या प्रॉब्लम है हम तो आपको सब कुछ द इधर भी होगा लेकिन थोड़े दिनों बाद होगा इसमें तो अभी टाइम लगेगा उसके बद यह ऐसे ही चलते रहेंगे यह सारे चैप्टर जैसे 4 पीम को चलते हैं यह 2022 के बच्चे के लिए बहुत आईडियल बैच है बहुत अच्छे से प्यार से पढ़ाया जाएग बताओ प्लान सही लग रहा है क्या प्लान सही लग रहा है क्या बेटा 6 पीम को मंडे से आ जाना SHM स्टार्ट हो रहा है पहला सेशन लोंगा SHM का 6 पीम को और तुम देखना आज तक तुमको किसी ने किसी ने नीट के लिए SHM और Waves इस तरीके से नहीं पढ़ाया होगा है मैंने एक बार कभी कुछ महीनों पहले Waves का एक मैराथन सेशन लिया था बहुत अमेजिंग हिट सेशन था इतने मैंने उसमें एनिमेशन डाले थे इतने सारे विजुल आईशन डाले थे कि आज तक मतब जितने कमेंट्स है ना उस वीडियो में तुम देखना सारे बच्च मारा है कम्यूनिटी में हर जगे मैं डलवा दूंगा डोंट वरी अबाउट इट लेकिन हां जुड़ जाओं मेरे साथ बहुत मजा आने वाला है फोर पीम जैसे चलता है वैसे चलेगा एट पीम को रेगुलर फास्ट्रैक बैज जैसे चलता है वो चलता रहेगा बच्चो इस पेशल क्लास में बागी सब जैसा है वैसा ही चलता रहेगा ठीक है और यहां पर हम करने वाले है ऐसे चेम वेव एफेम और रोटेशनल पहले पहले गो में फिर आगे जाके थोड़ा और बढ़ाएंगे उसको ठीक है पहले तो इतना प्लान है मेरा इतना हम पहले करने बाले है 2021 के बच्चों के लिए ठीक है चलो everyone तो आगे बढ़े है ना चलिए first law of motion first law of motion क्या कहता है बिटा first law of motion बिल्कुली time pass है खेर ऐसे हमें disrespect नहीं करना चाहिए बहुत बड़ी चीज है ना basic है यह पूरा तो first law of motion कहता है जो चीज रुकी हुई है वो रुकी रहेगी ज ना लगा दे राइट या फिर मेरे नीचे से अगर पूरी जमी नहीं हट जाए तो मैं नीचे चला जाओंगा net force की विज़े से तो जब तक force ना लगे तब तक body या तो rest पे ही रहेगी अगर वो rest पे थी और या तो अगर वो constant velocity से move कर रही थी तो वैसे ही move करती रहेगी state of motion तब तक change नहीं होगा जब तक force ना लगा दिया जाए कोई issue इसमें बेटा कोई issue नहीं होना चाहिए है ना कोई भी issue नहीं होना चाहिए सर आप dropper batch नहीं लेते YouTube पे बेटा वो 6 PM को जो मैंने बताया वो एक dropper के लिए तो ideal batch है नहीं है क्या ideal batch dropper के लिए SHM waves पढ़ा रहा हूँ 2022 का बच्चा अभी धूर ना पढ़ेगा वो सब हाँ अगर कोई 2022 का बच्चा पहले start कर चुका है तो वो definitely पढ़ेगा लेकिन वो droppers के लिए तो ला रहा हूँ क्या बोल रहे हो अरे droppers के लिए तो है और जो बच्चे 2021 में है 12 में है बट 11th week है उनका उनके लिए ideal टाइम है बच्चो अभी कर लो फिर boards का pressure आ जाएगा मेरी बात समझ रहे हो जो बच्चे अभी 12 में है वो अभी कर लो SHM waves बाद में 12th board का exam का जब pressure आ जाएगा तो 11th मे focus नहीं कर पाओगे teachers की बात मानना सीखो बच्चो ये बहुत सही time है बिल्कुल सही time पे एक और scores में आपको दे रहा हूँ ताकि फड़ा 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 आपका जितना backlog है न 11th का वो clear हो जाए इधर से forward direction में clear हो रहा है 6 p.m. वाली class में reverse direction से clear हो जाएगा और 11th क क्रिपा तुमारी कभी नहीं अटकेगी है ना चलिए वेटा यस तो यही है आपका first law जब तक आप force नहीं लगाओगे तब तक वो state of motion change नहीं होता है अब इसका एक example देख लो यहाँ पर देखो balls रखे हुए थे cardboard के ऊपर cardboard को अचानक से इधर खीच लिया गया तो balls नीचे चलेगी ऐसा आप भी करते हो है ना या फिर अगर dining table पे जहां पे एक table cloth है उसके उपर कुछ dishes रखी हुई है मतलब plates रखी हुई आप कहलो अचानक से table cloth को ऐसे खीच लो बहुत तेजी से तो वहीं पे रह जाती है plates है ना तो यहां पे भी वहीं चीज हो रही है ठीक है तो यह तो आपको समझ में आ गया कोई issue नहीं है second law of motion में आ जाते है second law of motion बताता है force का definition कि force कितना होता है क्या चीज होती है यह and second law of motion says कि force is proportional to force is proportional to rate of change of momentum किसी भी body के momentum में जितना जल्दी से change हो जाएगा force उतना ज्यादा लग है ठीक है जैसे कई बार अगर आप किसी बहुत hard surface में गिर जाते हो तो क्यूं ज्यादा चोट लगती है लेकिन वहीं imagine करो कि वह होता है na trampoline types है ना पूरा मैं ऐसे परदा सा लगा हुआ बहुत मोटा सा उपर से बढ़िया land करे उसके उपर पहले नीचे गए फिर उपर आय हाय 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 कोई दर्दवर्द नहीं हुआ क्या difference था तुम बोलोगे sir surface hard था एक में और एक में surface soft था बेटा actually अगर तुम सही में physics जानते हो तो तुम क्या बोलोगे वो मैं अभी तुम्हें समझाता हूं ठीक है देखो ध्यान से change in momentum क्या होता है momentum क्या होता सबसे पहले तो समझो इसको जड़ा feel करो feel करना ज़्यादा जरूरी है बच्चो बाकि f equal to away तो आपको कोई भी पढ़ा देगा feel करो concept को है ना momentum mass into velocity है ना mass multiplied by velocity is known as momentum ठीक है बहुत बढ़िया imagine करो एक surface है एक body यहाँ पर उपर से नीचे आ रही है surface से टकराने वाली है collision होने वाला है सोचो इस body की velocity मान लो बेटा v है initially कितनी velocity है पहले v है और सोचो जब इससे टकरा के रुक जाती है वो body टकरा के रुक जाती है टकरा के वहीं पर गिर जाती है तो कितनी velocity हो जाएगी कि उसकी 0, 0 हो जाएगी, है ना, तो momentum में change कितना आ रहा है, देखो, final momentum 0, initial momentum mv, है ना, तो momentum में change कितना आया, मतलब अगर आप positive value देखो, तो momentum में change आया, सिर्फ mv, mv minus 0 कर लो, यार, positive value के लिए, वैसे तो final minus initial करते हैं, मैं आपको सिर्फ magnitude की बात कर रहा हूँ, mv आ जाएगा, है ना, बहुत बड़िया, अब ये momentum, अब ये momentum जो change हुआ, mv से 0 जो हुआ, ये जो change हुआ, अगर ये बहुत कम time में हुआ हो, देखो, momentum change को same रखो, और time बहुत कम लगा हो, ऐसे जख, ऐसे momentum change हो गया, खतरना कोलीजन हुआ, ऐसे momentum change हो गया, तो बहुत है, time कम लगा, momentum change होने में, तो for the same change in momentum, force की value बहुत ज़्यादा हो जाएगी, अरे रे रे रे, ये तो feel आ गई, इसलिए जब आप एक tough surface से, है ना, concrete surface से टकराते हो, तो आपका momentum तुरंथ change हो जाता है, समझ में आ रहा है, तुरंथ change हो जाता है, तुरंथ change हो गया, मतलब time बहुत कम लगा, तो force बहुत ज़्यादा लगा है, ना, चोट लगती है, आपको बहुत तेज वाली, राइट, लेकिन सोचो वहाँ पे trampoline वाला cloth है, आप उसी velocity से गिरे हो, और final velocity 0 ही होनी है, लेकिन time बढ़ गया, उसमें, काफी सारा time लग गया बच्चो, और अगर काफी सारा time लग गया, धेर सारा time, तो force की value वहाँ पे कम हो जाएगी, आपको चोट नहीं लगेगी, feel आईए, feel आईए, ये feel होती है, बेटा, laws of motion की, ऐसे जब आप समझोगे न, चीजों को तब जाके आपको थोड़ा physics में interest आता है, और physics से प्यार होना जरूरी है, है न, physics सिर्फ पढ़ना जरूरी नहीं है, जिस दिन आपको physics से प्यार हो जाएगा, मैं आपको guarantee देता हूँ, आपके 170 प्लस लाने से कोई नहीं रोख सकता आपको, कोई नहीं रोख सकता, और इसके लिए सिर्फ practice से, सिर्फ formula रटने से, इससे कुछ नहीं होगा, प्यार करना पड़ेगा physics से, समझना पड़ेगा, relate करना पड़ेगा चीजों के साथ, ठीक है, तो ये है वच्चो laws of motion, ठीक है, second law of motion, चलो अच्छी बात है, इस पे मैं थोड़ा आगे और बढ़ जाता हूँ, ठीक है, थोड़ी और आगे बाते कर लेते हैं, अगर आपको पाते पसंद आरही है मेरी, सब्सक्राइब करो फटाफट और लाइक करो, अब सुनो बहुत ध्यान से, बहुत important चीज़ बताता हूँ मैं आपको, ठीक है, कहाँ पर बताऊँ, ये तो अभी बताऊँगा, ये तो must वाली feel है, देखी रहे हो, ये तो मैं भी कराऊँगा, don't worry, इस पर आता हूँ मैं अभी, पहले यहाँ पर थोड़ी सी और बाते करते हैं, ठीक है, देखो ध्यान से, क्या कहते हैं सर, सर कहते हैं ठीक है, हमें बता दिया गया, कि ये जो force है, वो हो जाएगा, बेटा, dp divided by dt, है ना, equal to लिख सकते हैं, इसको कोई issue नहीं है, constant वहाँ पर one हो जाता है, कोई problem वाली बात नहीं है, ठीक है, dp by dt, momentum को आप क्या लिखते हो, यहाँ पर m into v, तो आपने क्या लिखा, d by dt into mv लिखा बेटा, ठीक है, d by dt into mv लिख दिया, ठीक है, कोई problem नहीं है, सर बहुत अच्छी बात है, अगर मैं एक चीज बोल दू, कि mass of the body is constant, मान लो मेरा बोलने का ऐसा मन किया, तो मैंने बोल दिया, सुन लो, मैं कहता हूँ mass of the body is constant, तो तुम क्या बोलो, कि पता है, अच्छा mass of the body is constant, तो यह d by dt, यानि कि differentiation है, m into v का, और differentiation में जो चीज constant होती है, वो बाहर आ जाती है, तो यहां से mass अगर constant हुआ, तो यह बाहर आ जाएगा, mass अगर constant हुआ, तो बाहर आएगा, यहां पर लिख देता हूँ मैं, बहुत important बात है, mass अगर constant हुआ, mass अगर constant हुआ, तो वो बाहर आ जाएगा, तो आप क्या लिखेंगे, f is equal to m बाहर आ गया, अंदर क्या बचेगा, dv by dt, और dv by dt आपको, ancient civilization में, गुरुकुल में, बरगत के पेड़ के नीचे पढ़ा दिया गया था, कि dv by dt के value होती है, मतलब, उसका मतलब होता है, acceleration a, अब आपका proof हो गया, f equal to m a, f equal to m a, लेकिन, assumption है, assumption है, assumption क्या है, f equal to m a के लिए, mass constant होना चाहिए, अब कई बच्चे सिर्फ और सिर्फ इसको रट के चले जाते हैं, सिर्फ इसको रट के चले जाते हैं, I'm telling you, they just remember, उनको यही बता जाता है, second law is force is equal to mass into acceleration, that's it, अरे बिटा, वो तो अधूरी बात है, ये तो अधूरा knowledge है, कि f equal to m a होता है, पहले ये तो समझो, कि f equal to dp by dt होता है, और dp by dt मे, p को m into v लिखते हैं, अगर mass constant हुआ, तभी mass बाहर आता है, और फिर आप लिख सकते हो, mass into acceleration, otherwise, नहीं लिखोगे आप, अब मैं तुम्हें समझाता हूँ, अब मैं तुम्हें बताता हूँ, कि एक बार neat ने, कैसे तुम्हें फसाया, ठीक है, इसी concept पे फसाया, मैं बताता हूँ तुम्हें, ठीक है, feel करो, पहले बात समझ में आई तो feel बताओ, feel आगे है पूरी-पूरी, ethical to MA हमेशा लिखोगे, या कैसे करोगे, हमेशा नहीं लिखोगे, पहले देखोगे, कि क्या mass constant है, अगर mass constant हुआ, तब ही आप लिखेंगे, फिक्वल to MA, ठीक है, चल ये विड़ा, बहुत बड़ी है, आपका support मिलता जा रहा है, बहुत मजा आ रहा है, पढ़ाने में feel आ रही है, पूरी-पूरी, इस पे अभी ध्यान मत देना, इस पे ध्यान देने लग जाओगे क्या, अरे मदे ना भी ध्यान इस पे, ठीक है, इसको खेर लेता हूँ मैं, और यहाँ पे लिखता हूँ, घेर के कैसे लिखूँगा, चलो लिख देता हूँ, देख लो यार, देख लो ठीक है, कोई बात में, नीट का कोश्चन क्या है या, बोला एक कन्वेयर बिल्ट है, कन्वेयर बिल्ट समझते हो क्या, कभी डेली एरपोर्ट गये हो क्या, टर्मिनल 1 या 3 में खुद ही बूल गया, उसमें ऐसे ना, होरिज़ॉंटल वो है, कन्वेयर बिल्ट टाइप चीज़ है, एसकेलेटर कहलो, तो क्योंकि बहुत बड़ा एरपोर्ट है, तो आप एक एंड से दूसरे एंड जब जाना चाहते हैं, तो इतना चलना पड़ता है आपको, तो होरिज़ॉंटल है, ऐसे नहीं कि सीडिया है, होरिज़ॉंटल है, उस बिल्ट पे जाके आप खड़े हो जाओ, वो आपको खुद पहुचा देती ही जहाँ जाना है, तो वैसा ही कुछ है, बिल्ट आगे जा दिया, ताकि आप भी आगे चले जाओ, तो यह बिल्ट है, ऐसा बोला गया बिटा, कि यहाँ पे इस कन्वेयर बिल्ट में, कुछ मटेरियल गिराया जा रहा है, देखो, जो प्लांट्स होते हैं, बड़े-बड़े पावर प्लांट्स, टील प्लांट्स, वहाँ पे एक जगे से दूसरी जगे, जब किसी ऑबजेक्ट को लेके जाना होता है, जैसे कोईला है, कोल, उसको यहाँ से वहाँ लेके जाना है, तो ऐसे नहीं करते कि एक बंदा उसको उठाएगा, फिर सर पे लखेगा, फिर ऐसे जाएगा, यह इतना सारा मैन पावर लग जाएगा, उपर से efficient method नहीं है, वरकर ने strike कर दिये तो कुछ नहीं करता होगे, तो basically conveyor build का हम लोग use करते है, यहाँ पे ऐसे coal को drop कर दिया, अब यह conveyor build चल रही है, जहाँ पहुचाना था, वहाँ पहुच रहा है लगातार, लगातार काम चल रहा, बड़िया मशीन से है ना, तो यहाँ पे उन्होंने बोला कि m kg per second, देखो, m kg per second material drop कर दिया जाता है, यहाँ पे, m kg per second material यहाँ पे drop कर दिया जाता है, और अगर आपको इसको constant velocity के साथ, constant velocity, constant velocity का मतलब कितना acceleration बेटा, जीरो acceleration, constant velocity के साथ, आप अगर इसको move करना चाहते हैं, आगे की तरफ इस belt को, तो कितने force की आपको जरूरत पड़ेगी, force कितना लगाना पड़ेगा, option A, option B, option C, option D, ठीक है, option A, 2MV, ठीक है, 2MV is the option 1, second option is बेटा, m into V, third option is zero force, no force is needed, और fourth option is Ram jane, यह वाला option बड़ा पसंद है बच्चो को, they are very fond of this option, राम jane, sir हम तो D मारेंगे, तो याद रखना, इसमें marks नहीं मिलते हैं, खुश तो हो जाओ के थोड़ी देर के लिए, बढ़ हम marks नहीं मिल पाएंगे इस वाले option बच्चो को, चलो बताओ, चलो बताओ बच्चो, मैं देखता हूँ, है ना, मैं आपका answer देखता हूँ, और यार, likes की कमी हो रही यह class में, यह गलत बात है, almost 550 students are watching, and likes are 400 something, यह गलत बात है, likes को कम से कम 800 तक पहुचाना है आपको भी, 800 का target है, पहले जल्दी से पहुचा दो, options का है, इसको मैं घेर लेता हूँ, ठीक है, सब लोग like करेंगे, 5 seconds तक गिनता हूँ, मैं, 1, 2, 3, 4, 5, कर दिया like, honestly बताओ, कर दिया like, ठीक है, अब हट जाता हूँ, ठीक है, बहुत सारे बच्चे C बोल रहे हैं, 0 कह रहे हैं क्या, 0 कह रहे हैं क्या, बिल्कुल, रजट कह रहा है, feel, feel बोलने से काम नहीं चलेगा, रजट, answer बताओ, anyway, rebel is saying C, pranjal is saying 0, अगर आप किसी chair पे बैठे हो अभी, या जिसी भी चीज पे बैठे हो, उसको जोड से पकड़ लो, बहुत बड़ा जटका लगने वाले आपको, बहुत बड़ा जटका लगने वाले बैठा, 0 is the wrong answer, correct answer मेरी खाल से यहां पे होगा, बच्चो, M into V, हाहा, क्या होगा correct answer, M into V होगा, देखा, फसाद या ना, नीट ने, तब ही तुम्हें तुम्हें कहता हूँ, कि F equal to M A, मत रटो नमूनो, मत रटो उसे आप है ना, और ये चीज़ें आपको बहुत कम लोग बताते हैं मिटा, कोई धन से बता रहा है तो सुन लो, F equal to M A कब लिखते हैं, F equal to M A कब लिखते हैं, क्या assumption है इसके लिए, mass of the body should be constant, mass of the body should be constant, अच्छा, क्या यहाँ पर mass constant होगा, जो conveyor built के उपर mass है, क्या वो constant होगा time के साथ, M kg per second mass इसमें आता है, M kg per second, तो पहले second में कितना mass आ गया, M, एक और second गुजरने के बाद, और M आ जाएगा, 2M हो जाएगा, अरे यार मैं तुम्हें हर second, तुम्हें मैं 10 रुपए per second दे रहा हूँ, अब आब सोच पाओगे देखना, तुम्हें मैं 10 रुपए per second देता जाता हूँ, एक second हुआ मैंने तुम्हें 10 रुपए दिये, अगला second हुआ 10 रुपए और दिये, तो आपने कैसे 0 बोल दिया answer, आपने कैसे लगा दिया formula F equal to A में, और कैसे कह सकते हो F equal to A में, बताओ, nation wants to know, F equal to A में लिखके देखा, acceleration 0 है और बोल दिया force 0 है, बात समझ भारी है, feel लिखे जाओ, class में है न, ऐसी feel नहीं मिलेगी कहीं आपको, अब सुनो solve कैसे करना है, चलो, ये तो sir ने style मार दिया, खूब style मारा, dart what भी लगा दी, अब देखो कि solve कैसे करते हैं, ठीक है बेटा, बिल्कुल basic में जाओ, सबसे basic equation जो है न, बेटा, force का, कहा लिखूँ, एक वो था न, कवीता थी, क्या लिखूँ, तो, मैं पूछ रहा हूँ, आपसे कहा लिखूँ, चलो, यहीं पर लिखता हूँ, हो जाएगा, देखो, बेटा, सबसे basic equation है, force का, f is equal to dp by dt, है ना, बेटा, f equal to dp by dt, अच्छा, dp by dt को, आप कैसे लिख सकते हो, आप लिख सकते हो, d by dt into m into v, d by dt into m into v, अब सोचो, mass constant है क्या, नहीं, v constant है क्या, अरे हाँ, v तो constant है न मूनो, देखो, अरे रे रे रे, तो feel आ गई, क्या constant है यहाँ पर, v constant है, तो ले लो ना, v को बाहर, v को बाहर ले लो, क्योंकि v तो constant है यहाँ पर, mass variable है, लेकिन, ऐसा आप तभी करेंगे, जब mass variable वाला case given हो, यहाँ पर mass variable है, तो mass को मैं बाहर नहीं ले सकता, अगर v constant है, और मैंने अगर v को बाहर ले लिया, तो अंदर क्या बचा बच्चो, dm by dt, और यह dm by dt क्या होता है, the rate at which mass is coming, याने की kg per second, याने की mass per unit time, और वो मुझे यहाँ पर given है, mass per unit time is m, mass per unit time कितना है बेटा, m कितना mass आ रहा है per unit time, per second कितना mass गिर रहा है वहाँ पे, वही तो represent कर रहा है dm by dt, dm by dt बता रहा है कि कितना mass आता है per second, और वो मुझे m given है बच्चो, तो इसको हटाओ, m लिखो, answer आ जाएगा m into v, फुश रहो, b is the correct answer, feel आई है, जबरदस्थ feel आनी चाहिए, आज तक तुम इतने confidence से आयोगे यहाँ पे, कि मुझे laws of motion बहुत अच्छे से आता है, है ना सर तो सिर्फ basic पढ़ाएंगे, सर ने basic ही पढ़ाया है, लेकिन real basic पढ़ाया है, real basic, अंदर जाके, घुसके बिल्कुल, कि क्या-क्या mistakes आपसे हो सकती है, f equal to m a, मत लिखना, unless and until mass is constant, अगर mass constant नहीं है, तो ऐसे करना है, m into v is the correct answer, ठीक है, जल्दी से थोड़ा दिल बनाईए, जल्दी से थोड़ा दिल बनाईए बेटा, rocket propulsion भी इसका example हो सकता है, बिल्कुल सही बात है, rocket propulsion में भी ऐसा ही होता है, rocket propulsion भी इसका example हो सकता है, बिल्कुल सही बात है बच्चो, है न बच्चो, ठीक है, आगे बड़े हैं चलो बहुत बड़िया अब यह जो चीज थी वो तो हमने खतम कर दी ठीक है हो गया mass variable होगा तो कर लेंगे सर हम बच्चे आपकी बात मानते हैं है ना बिलकुल मानते बेटा आप कर लोगे यह बात और आप अपना loss नहीं करोगे ठीक है इस chapter को अब ओर करते हैं chapter को नहीं मतलब इस topic को अब आते हैं इस formula के analysis पे देखो force is equal to mass into acceleration देखना इसको ज़रा feel करना ठीक है force equal to क्या given है mass into acceleration इस animation में जो भी चल रहा है यहाँ वीडियो में देखो आप क्या हो रहा है एक artificial leg है artificial leg इसलिए लिया गया है ताकि आपका पैर तूट ना जाए यह जो bowling ball होती है कभी करिया आपने bowling बहुत हेवी होती है ना ऐसे तीन उंगलियों में ऐसे फजा के फिर ऐसे इसको फेकना होता है यह बहुत हेवी होती है बहुत हेवी बॉलिवड मुवीज में आपने देखा होगा बहुत हेवी होती है इस पर अपना पैर मारोगे तो पैर में चोट लग सकती है इसलिए artificial leg लिया गया है एक ball in bowl ली गई है और बलून लिया गया बलून बहुत हलका और bowl बहुत हारी भारी है ना इसको same height तक उप उपर उठाने से क्या हो रहा है जब यह पैर ऐसे आके यहां टकराएगा ना तो दोनों cases में same force लगाएगा क्योंकि same height तक आपने उठाया है तो same force लगा रहा है उसके पास है ना देखो bowling ball थोड़ा सा displace होती है और balloon तो पता नहीं कहा चली गई बात समझ में आ रही है bowling ball को उसका acceleration बहुत ज़्यादा यही तो है second law है ना यही तो है एफिक पर टो एमस से यही तो समझ में आता है mass बहुत कम तो acceleration बहुत ज़्यादा तो balloon must accelerate होके निकल गई लेकिन यह balling ball वहीं पर है क्योंकि इसका mass बहुत ज़्यादा है बच्चो तो mass into acceleration में mass is very high तो acceleration will be very small feel आ law of motion ना बच्चों का favorite होता है पता नहीं क्यों होता है ऐसा ठीक है और सबसे अच्छा example जो इसका देते हैं बच्चों से पूछो की third law मैं जाके है ना थपड मार दिया किसी को तो उधर से मुझे भी थपड पड़ गया तो third law है action का reaction लेकिन ऐसा गांधी जी के साथ तो applicable नहीं था है ना वो तो बोलते थी कि इधर मारोगे तो मैं दूसरा आगे बढ़ा दूँगा तो वहाँ तो third law fail हो गया तो सबसे घडिया example है यह वाला ठीक है वो तो depend करता है कि सामने वाला क्या react कर रहा है ठीक है तो इन type के examples में मत जाना यहां पर third law का मतलब यह है कि जब आप किसी body पे force लगाते हो तो equal and opposite force आपके उपर भी लग जाता है तो उस थपड़ वाले example में यह कह सकते हो आप कि जब मैंने उसको थपड़ मारा तो force उसके गाल पे भी लगा और थोड़ा force मेरे हाथ पे भी लगा equal and opposite उस तरफ और आपके हाथ पे लगा इस तरफ यह अच्छा example है third law का है ना for every action there is equal and opposite reaction चलो तो third law बहुत आसान सा law है बेटा सब जानते हैं देखो यह भाई साब दिवार पे पैर मार रहे हैं तो यहां से आउच की आवा जाई feel हो गया third law ऐसे feel करते हैं देखो क्या तो feel आई जाएगी दीवार का नहीं पता तुम्हें तो आ जाएगी तो मत करना ऐसा ठीक है these are dumb ways to die मत करना ठीक है आउच आउच की आवाज आगई हो गया feel हो गया समझ गया एक animation काफी है समझाने के लिए third law है ना और वही है जब आप वो भी एक example है gun से जब आप bullet fire करो यह भी मत करन और गन fire कर रहा है अपने आप पीछे जा रहा है बंदा देख रहे हो अपने आप पीछे जारा है उसको किसी ने ठेकीरा थोड़ी ना ए देखो यह अच्छा exam पर देखो इसकेट पे था वो rest पे था जैसी gun से bullet fire करी अब वो पीछे जा रहा है स्केट इसलिए लिया गया है क्योंकि वह rolling friction हो जाएगा और smooth surface है तो वैसे तो आप जब खड़े खड़े ऐसे गन चलाओ तो ऐसा थोड़ी है कि जो आर्मी वाले जवान या फिर कोई भी गन चलाते हैं तो गन चलाते चलाते हैं ऐसे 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 जाते हैं ऐसा तो नहीं होता न वह स्केट पर थोड़ना परा करो जितनी गोलियां वो चलाते हैं पीछे आते जाते हैं तो एक दिन तो ऐसे दिल्ली पर आ जाएंगे सारे जवान है ना ऐसा कुछ मत सोचना ठीक है यह स्केट पर है खेर जस्केडिंग हो गया थर्ड लोग की कहानी खतम हो गई है ना चलो आगे बढ़ते मत चो ठी अरे बहुत सारा डाएं पंदरा मिनिट है पंदरा मिनिट में तो मैं आपको सारे बेसिक्स करा दूँगा ताकि अगली इस क्लास से हम सिर्फ और सिर्फ नुमारिकल्स करें ठीक है जोश आई है क्या फड़ा फट बताओ अगर जोश आई है तो जोश बिलकुल कमना होने प थीक है देखो weight of the body क्यों आता है weight of the body क्या क्या कौन responsible weight of the body के लिए obviously उसके पास पहले तो mass होगा लेकिन acceleration due to gravity है ग्राविटी ने पुल किया उसकी वह जासे weight आता है right everyone तो it is a gravitational force it is a gravitational force formula simple है mass into g mass into acceleration due to gravity अब सोचो mass किसी भी body का हर जगे सेम है अर्थ में भी सेम है मून में भी सेम है अगर को 60 kg mass है तो अर्थ में भी 60 kg और मून में भी 60 kg है लेकिन weight अलग-अलग हो जाएगा आपको पता ना moon की gravity अर्थ की gravity से 1 6th है 1 upon 6 times है तो यहाँ पे जो weight हो गता है g पे भी mass is just amount of matter that is present in the body right तो उसको g से कोई लेन देना नहीं है चलो यह सब आपको already पता है direction हमेशा towards the center of the earth होता है हमेशा नीचे की तरफ होता है इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा ना जैसे देखो मैं कई बार ऐसे सवाल पूछता हूँ बच्चों से कि देखो ब सरफ एक चीज़ याद कर लेते हैं कि weight is always downwards always downwards तो कहते हैं कि देखो सर यहां पे यहां पे है ना body इसका weight होगा इधर नीचे ओहो फिर उससे पूछोगे अच्छा तो फिर यह गिर क्यों नहीं रहा है अर्थ पैसे stable क्यों है friction forces are opposite direction में तो ऐसी बाते तो करना भी मत ठीक है ऐ बहुती घटिया concept है यह देखो ध्यान से weight हमेशा नीचे होता है हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि हम generally surfaces को horizontal मान के चलते हैं जहां पर हम कड़े हैं वहां पर horizontal surface है वहां पर नीचे होता है तो यहां पर weight जो होगा वह towards अरे यार यार मुझे लगा pen है देख रहे हो ऐसी तो हो जाता है हमारी class में भी राइट यहां पर जो वेट होगा वह center of earth की तरफ होगा तो always weight is acting towards center of earth की तरफ होगा और horizontal surface में vertically down आप कह सकते हैं ठीक है ओके चलिए नॉर्मल फॉर्स नॉर्मल फॉर्स एक बहुत ही important चीज है नॉर्मल फॉर्स क्या होता है जब आपके पास दो surfaces मैं आपको दो surfaces दिखाता हूँ ठीक है बेटा देखो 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 फटा फट फील करते जाओ आसान है कोई बड़ी बात नहीं है यह एक surface है यह दूसरा surface है यह दोनों एक दूसरे पर नॉर्मल फॉर्स लगा रहे हैं जब भी दो surfaces के बीच में contact होगा तो नॉर्मल फॉर वो एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं यह इसका basically आप कहसे हैं एक्स्प्रेशन है कि वाइन नॉर्मल फॉर्स एक्ट एक्ट एल्टॉल राइट तो definitely हर बॉड़ी में atoms होते हैं हर बॉड़ी के अंदर electrons होते हैं बीटा तो वह एक दूसरे को रिपल कर रहे हैं इसके और इसक ठीक है तो basically इसलिए electromagnetic force लग रहा है which is known as normal force normal force की जो direction होती है वो हमेशा compressive होती है वो हमेशा body को compress करने की कोशिश करती है अभी जैसे मैं यहां पर अगर खड़ा हूं right I'm standing here तो मेरे पर यह जो ground है जो floor है वो भी एक normal force लगा रहा है अगर floor ने मना कर दिया कि मैं नहीं लगा आज के बाद normal force तो मैं नीचे चला जाओंगा are you feeling this समझ में हरा है तुम्हें देखो यह जो यह जो यह जो रिमोट है इस टैब पे यह क्यों रेस्ट पे है क्योंकि इस टैब ने नीचे से उपर एक force लगाया अगर यह टैब बोल दे कि मेरा तो हो गया है ना मेरा job my job is over I'm going now और अगर यहां से ऐसे निकल ले normal force लगाना बंद कर दे तो इसका क्या होगा यह नीचे जाएगा सीधा ठीक है तो यह normal force का है जब भी contact होगा तो contact में normal force लगता है direction is always perpendicular to the common surface common surface जैसा भी बने उसकी perpendicular होता है और compressive होता है दो चीज़े याद रखने है ठीक है direction जो होता है बेटा वो perpendicular होता है normal surface के मतब जैसा surface आपको given है contact surface के और compressive in nature होता है विराट compressive strength सुना है कभी compressive है ना दबाने वाला ऐसे push करने वाला ठीक है चलिए तो normal force का थोड़ा सा feel करोगे थोड़ा सा feel करना च कुछ है ना सबसे आसान example बच्चो यह देखो एक table है मानलो table top है table top के उपर बेटा ऐसे book रखी हुई है यह देखो एक book रखी हुई है तो आप सोचो कि यह book rest पे क्यूं है क्यूंकि table top ने उस पे एक force लगाया है ठीक है अगर मैं book को अलग से draw करूं और उस पे forces दिखाऊं तो उसको free body diagram कहते हैं क्या कहते हैं free body diagram सिर्फ book है क्या यहां पे table को हटा दिया हमने draw करने के लिए तो इसलिए इसको free कर दिया सारे supports से और जितने forces लगेंगे वो दिखाने होते हैं तो ऐसा diagram जब आप बनाते हो तो उसको कहते हैं free body diagram ठीक है थोड़ा सा समझ लो इसके बा free of supports, free of supports जो भी support है वहाँ पे वो आप हटा दो और फिर diagram बना दो तो यह free body diagram बन जाता है but show the forces, show the forces on the body समझ रहो बात को free body diagram का मतलब क्या है ऐसा diagram है उस body का जहां पे आपने उसके supports को हटा दिया है you are not showing the supports at all लेकिन जो forces लग रहे हैं उस body पे वो आपको दिखाना है तो मैं आपको ज़रा इसको feel कराता हूँ देखो यह book है, यह table है, book को कौन support कर रहा है, table तो इसका जो free body diagram बनेगा पेटा, free body diagram जो बनेगा ना इस book का, उसमें table को draw नहीं करना है because table is the support, हटा दिया table को, table को हटा दिया, लेकिन forces तो show करने पड़ेंगे, अब सोचो इस book का अगर mass M है, तो weight किदर होगा बेटा, नीचे की तरफ होगा क्या, mg, mg नीचे की तरफ होगा, और जो normal force लगाएगा, table, the normal force that table will apply, will be in the opposite direction, यह है normal force, ठीक है, यह कहलाता है normal force, normal contact force, तो basically हुआ क्या है, तो मैं आ normal force लगाया, table के उपर, तो book उसको नीचे की तरफ push कर रही है, table को, table को बोल रही है भाई, तू नीचे जा, लेकिन table क्या कहता है, equal and opposite force, table कहता है, नहीं नहीं, मैं तुम्हें उपर की तरफ force लगा देता हूँ, तो यह normal force है, क्या यह force, book ने लगाया है, यह normal force, किस ने लग यह जो on लिखा है ना मैंने बहुत important है, you have to show forces acting on the body, not by the body, not by the body, देखो अब मैं यहाँ पर आके थोड़ा सा slow हो चुका हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो चीजे हैं, अगर आपकी clear नहीं है बेटा, तो क्रिपा थोड़ी-थोड़ी अटक जाती, यह बात समझ में आ रही है न अब मैं आपसे कुछ सवाल पूछता हूँ, सब लोग सोचना, ठीक है, सब लोग सोचना, चाहो तो type भी करना, normal force कैसा force है, answer है, electromagnetic force है, दूसरी चीज़, normal force की direction कैसी होती है, perpendicular to contact surface, contact surface ऐसा है, तो उसके perpendicular होगी, किधर होती है normal force की direction, compressive होती है, body को push करने की कोशिश करती है, ये body को push करने कोशिश करती है, pull नहीं करती है, push करने कोशिश करती है, compressive होती है, ठीक है, तो ये चीज़े हैं जो आपको normal force के बारे में जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर feel आ गई है, तो जल्दी से एक बार दिल बना दीजिए, फिर मैं आगे बढ़ा देता हू चीज़ों को, ठीक है, फड़ा फट बिटा, फड़ा फट है ना, थोड़ा सा टाइम बचा है, फिर हम class को end करेंगे, don't worry, 4-5 मिनट बाकी है बस, देखो यहाँ पर वही है, normal force का diagram बनाया गया, ठीक है, एक मैं आपको incline plane का case जराब बता दू, फिर मैं आज की class यहीं पर र रखी हुई है, यहाँ कहीं पर, mass M, mass कितना बिटा, इसका M mass है, अच्छा जी, बहुत बढ़िया M mass है, अच्छी बात है यह तो, इसका weight कि तर होगा, नीचे होगा, क्योंकि यह, यह horizontal surface है, तो नीचे की तरफ लोगे आप हमेशा है ना, तो यह आपने बिटा ले लिया, इ यह angle बताईए बच्छो, theta हो जाएगा, theta angle हो जाएगा, incline plane है, उसका angle theta हमने ले लिया, अब देखो, यहाँ से जड़ा सा इसको ऐसे extend करो, तो यह angle 90 degree हो जाएगा, सुनते जाना, यह theta है, यह 90 है, तो यह कितना हो जाएगा, 90 मैनस theta हो जाएगा, यह कितना हो जाएगा, 90 मै पर क्या करते हैं, दो directions consider करते हैं, दो directions, एक direction हम लोग लेते हैं बीटा, along the incline, यह देखो, along the incline, ठीक है, incline plane के साथ साथ वाली direction, और एक direction हम लोग लेते हैं बच्चो, perpendicular to the incline, ठीक है,ICO करते हैं, incline plane problems को, एक direction आप लोगे along the incline, दूसरी डेक्शन आप लोगे, perpendicular to the incline और दो components निकाल लोगे weight के, दिखो, ये weight है mg, ये नीचे की तरफ लग रहा है, है ना अब जरा सोचना, जरा सा feel करना यहाँ इसके perpendicular है, green line जो है ना बेटा ये ये येलो लाइन के perpendicular है perpendicular to incline, तो ये पूरा का पूरा angle कितना है बच्चो, ये 90 degree angle है, पूरा का पूरा, ये 90 degree angle है, अगर ये 90 minus theta है, तो ये कितना होगा theta हो जाएगा, अरे सरी, तो समझ में आया, इसमें तो कोई problem ही नहीं थी, है ना पूरा 90 है, ये 90 minus theta है, तो ये theta होगा, और बेटा, अगर ये force mg है, तो इसका इस direction में component कितना आएगा ये component आजाएगा, बच्चो mg cos theta ऐसा ही होता है क्या component में जहां पर angle बनता है, वहां पर cos theta लेते हैं, ये component mg cos theta, और देखो इसका एक component इधर भी तो आएगा, ये देखो, इसके दो effects होगे ना, एक इधर ये जो component आएगा बच्चो, वो हो जाएगा mg sin theta, बहुत बढ़िया सर, समझ में आया ये तो है ना, समझ में आ रहा है ना, mg sin theta हो जाएगा ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया अब याद करो, हमें क्या निकालना था यहां पर, normal force on the block, normal force चाहिए अब सोचो, normal force की direction कैसी होती है, क्या क्या बताया था सर ने perpendicular to incline incline के perpendicular यानि कि ये वाली direction, इसी direction में होगी normal force, लेकिन क्या block पे normal, इधर लगेगा या इधर लगेगा उपर लगेगा क्योंकि वो block को basically, है ना ये जो surface है, जो incline plane है वो block को इधर push करेगा बात समझ भाई रही है ना, ये देखो, ये incline plane है ये block को ना बेटा, ऐसे push करने की कोशिश करेगा ना, इस तरफ कौन push कर रहा है block को कौन push कर रहा है block को, incline plane तो incline plane push तभी तो करेगा ना, जब वो ऐसे force लगाए तो यही तो direction होगी बेटा normal force की direction ये है और अगर आप देखोगे तो normal की जो value हो जाएगी वो mg cos theta के बराबर हो जाती है ऐसा हम इसलिए कहते हैं क्योंकि इस direction में net force 0 होना चाहिए इस direction में net force 0 होना चाहिए चलो net force वगरा तो हम बाद में discuss करेंगे पहले ये बताओ कि क्या normal की direction clear हो गई है फिर next class में जब incline plane पढ़ाऊंगा तो इसका acceleration भी निकाल के बताऊंगा इस पे बाद में हम friction force भी लगाने वाले हैं आने वाले topics में बट अभी तो हमने सिर्फ और से बेटा direction समझ लिया इसका feel आ गई है क्या तो जल्दी से बता दीजे मुझे और एक homework ले लिजे जाते जाते आज के लिए ये homework है आपका ये आपको समझना है कि आखिर यहाँ पे normal forces ऐसे क्या क्यों लग रहे है इसके बारे में बस सोचो आप दो मिनिट तक सोचना बस आपका काम हो जाएगा इसका जो explanation है great explanation will be given in the next class ठीक है एक sphere है ऐसे रखा हुआ है देखो normal की direction दिख रही है खुद को explain करके आना कि ऐसा q है normal यहाँ पे एक sphere ऐसे टिका हुआ है इस point पे और इस point पे बीच में gap है है ना ऐसा समझो कि एक छोटी सी नाली है होता है ना गाओं में शहरों में ह地方 होती ही ही छोटी सी नाली है उसमें आपका football जाकर अटक गया है तो ऐसा कुछ दिखाई देखा क्या क्या तो example लिया है ना छोटी सी नाली जा रही है उसमें आपका जाकर football यहाँ तो आप आपको ये चीज़ बताऊंगा और इसके बाद हम लोग करने वाले बेटा कुछ amazing से questions ठीक है इस homework के अलावा दो और homework है आपके ये एक अपका homework है बेटा जहाँ पर आपको निकालना normal force की value कितनी कितनी होगी इस surface पे और इस surface पे ठीक है और उसके अलावा एक और homework है ये वाला fast track batch का नाम है fast track पर ही चलने वाला है सब कुछ यान कि हम बिल्कुल भी time waste नहीं करने वाले है चार से पांच session में आपका laws of motion पूरा हो जाएगा फिर friction start करने वाले है जिसमें आपको दो session लगेंगे जाता से जाता दो से maximum तीन लग जाएगे और फिर work powered energy और ऐसे पूरा syllabus पहले session को like कर देना like करना बिल्कुल नहीं भूलना है आपको schedule बिल्कुल वैसा ही है चार बजे आपकी संकल fast track की class होती है जो अभी चल रही है 6 बजे को Monday से कौन सा topic हो रहा है बच्चो 6 बजे Monday से कौन सा topic होने वाला है SHM होने वाला है simple harmonic motion part 1 होगा उसके बाद waves होगा मतब simple motion चार से 5 session तक चलेगा पूरा कराऊंगा detail में फिर waves होगा waves के बाद आपका बिटा fluid mechanics होगा फिर rotational होगा तो भूलना मत आ जाना मंडे को है ना मंडे को 6 पीम 8 पीम वाली class जैसी है वैसी ही चलती है 12 का इसमें fast track बैच चल रहा है बच्चो हम magnetism कर रहे है special class में class होती है आज भी 8 पीम को आपकी class है special class के अंदर वहाँ पे भी आप आ सकते हो ठीक है 8 पीम special class तो मेरे unacademy उस पे जाहिए आप पे जाहिए मेरा नाम सर्च करिए आपको special class का link वहाँ पे दिख जाएगा ठीक है ठीक है चलिए आज 6 बज़ा वाली class नहीं है ठीक है आज नहीं है 6 बज़ा वाली class मुझे आपके next week के लिए plan करना है कि 6 बज़े का कैसे क्या क्या content होगा क्योंकि हमें भी तो पहले है आपके लिए next week से क्या होने वाला है SHM होने वाला है ठीक है बच्चो और यह सबसे बड़ी बात बिटा अभी भी आपके पास एक घंटे का टाइम है 6 बज़े से prices बढ़ने वाले हैं अभी भी चाहो तो मामी पापको convince करो कि मुझे तो subscription लेना है जीजी life code आप लगाईए और subscription ले लिज चाहिए ठीक है बेटा डेफिनिटली आप ले सकते हैं यह है अने चैंपियंस लीग जो की 25th October यानि कि कल होगा 2PM को टेस्ट देना है आपको for free और लेके जाए प्राइस यह सब प्राइस हैं rank 1, rank 2, rank 3, rank 4, 2, 10 आज का session अगर मज़ेदार लगा है मजा है आपको आज पढ़ जीजी लाइफ कोड आप यूज कर सकते हैं वन एयर का प्राइस है अभी 27,000 और टू यह का है 32400 फड़ा फड़ा जॉइन कर लो इसको साथी साथ आइकानिक सब्सक्रिप्शन भी है जो बच्चे अपना खुद से प्लान नहीं कर पाते हैं उनको चाहिए कि कोई उनको रो जीजी लाइफ लगा के आप यहाँ पे भी डिसकाउंट ले सकते हो ठीक है अनकाडमी इंटेलिजेंस क्वेस्ट यून आईक्यू यह भी आप जॉइन कर सकते हैं चैप्टर वाइस डेली प्राक्टिस प्रॉब्लम्स होते हैं यहाँ पे भी बिटा 11, 12th and droppers के लिए ठीक ह जाते जाते सब्सक्राइब कर देना आनकाडमी नीट टॉपर्स को जिस चैनल पर आप अभी देखना है इसे राइट और यह मंदर की घंटी है इसको दबाओगे तो प्रसाद मिलेगा याने की नोटिफिकेशन आएंगे तो यह भी आप कर दीजिएगा ठीक है सर नोट्स पेटा आजाओ फील वित गौरफ सर यह आपके ग्रूप का नाम है टेलिग्राम ग्रूप का ठीक है पी एच डबल ईल पी एच अरे यह लिख क्यों नहीं रहा चलो जो भी है पी एच डबल ईल फील वित गौरफ सर आजाईए आपको नोट्स अभी पांच मिनट के अंदर म ठीक है ओके एवरिवन मिलते हैं नेक्स क्लास में है ना चलो बबाई एवरिवरिवन सी यो सून हावड़ा